आरोही की आबरू लुटने को थी, लेकिन उधर से अयान आरोही को बचाने के लिए निकल रहा था कि अचानक अयान का एक्सीडेंट हो जाता है।
आरोही।
आरोही अपने तन को सिकोड़कर चादर तले कसमसाई सी बैठी थी और वहाँ आरोही की बोलियां लग रही थी।
अरे उठो उठो, जल्दी आशीर्वाद कार्यक्रम पूरा करो। अरे इतने हट्टे कट्टे होकर सौ रुपए आशीर्वाद में, सौ में तो बस पाँव छूने को मिलेगा।
आरोही खुद को एक सौदे के रूप में देखने की कल्पना भी नहीं कर सकती थी, वो भी शादी के पहले दिन। अरे माँ, इस काका को तो देखो, जवानी फूट ही नहीं रही, बल्कि शायद कोई जवानी का नलका ही खुला छोड़कर चला गया।
हाँ अमा मियाँ, बहू रानी को झलक तो देखने दो। ये लो दस हजार नथ उतराई के।
दस हजार? आइला लो जी, हम सोचे थे कि महफिल में जो शेर आए हैं वो शिकार करेंगे, पर यहाँ तो बूढ़े गीदड़ शिकार कर गए। दस हजार के साथ हमारी बहू की नथ उतराई होती है इनके नाम। <laughs> बूढ़े जा, तू भी जन्नत देख ले।
अरे सासू माँ, मैं गीदड़ नहीं शेर हूँ शेर। और शेर बूढ़ा हुआ तो क्या करना, प्यार करना तो जानता ही है ना। <laughs>
<laughs> जाओ शेर जाओ, इसे ले जाओ अपनी गुफा में।
बूढ़ा आरोही की ओर बढ़ रहा था। आरोही की चीखें निकल रही थी। नहीं नहीं, नो माँ जी, ऐसा क्यों कर रही हैं आप? <laughs> माँ जी, क्या है ये नथ उतराई और मेरे साथ ही क्यों?
तेरे साथ नहीं, यहाँ हमारे समाज की हर बहू को करना होता है, समझी? मैं निन्यानवे चीजों में अच्छी सास हो सकती हूँ, मगर नथ उतराई बिना हम किसी भी लड़की को अपनी बहू नहीं मान सकते। हमेशा से ऐसे ही होता आया है। जाओ जल्दी बहू को ले जाओ, नथ उतराई का मुहूर्त निकला जा रहा है।
और बूढ़ा काका आरोही को वहां से उठाकर सीधा दबोचने लगता है। आरोही उसके छूने से बिना पानी की मछली की तरह छटपटाने लगती है। अरे नजर के अंधों, तुम में से क्या किसी भी मर्द की मर्दानगी नहीं बची है? या औरत के शरीर को खरोचना ही तुम्हारी मर्दानगी है? एक नवेली बहू की आबरू की बोली लगाई जा रही है और तुम सबके सब यहाँ मेरे खरीदार बन रहे हो। क्या सबके भीतर की इंसानियत पजामे के ढीले नाड़े से फांसी लगाकर झूल गई है? कोई तो बचाओ मुझे इस दरिंदगी से। आरोही के शब्द वहां खड़े मर्दों के कानों में लगते हैं और सबकी नजरें शर्म से झुक जाती हैं कि तभी उसकी ऐसी बातें सुन भीड़ में से एक बड़ी उम्र का आदमी आगे बढ़ता है।
रुको, बेटी एकदम सही कह रही है। एक लड़की को बेबस करके उसकी आबरू को बंद कमरे में नोचने वाले हम होते कौन है? क्या यही हमारी मर्दानगी है? हाँ, नजर क्या झुकाए हो, बोलो, क्या यही है मर्दानगी हमारी? काका, सुनाई नहीं दे रहा है क्या तुम्हें कि नथ उतराई बंद कमरे में करने की क्या जरूरत है? जब बेटी खुद कह रही है कि बंद कमरे में करना गलत है, तो क्यों ना नथ उतराई यही सबके सामने हो जाए। अरे भाई आखिर आशीर्वाद तो हमने भी दिया है। <laughs>
आदमी की बात सुन आरोही का शरीर वहीं सुन्न हो जाता है। वो अब हिम्मत हार गई थी।
<laughs> ये कोई फिल्म का सीन नहीं है बहू रानी कि ऐसी जोशीली बात बोल देने से कुछ बदल जाएगा। <laughs> चलो अब सब मजे करो, मैं और जूही जाते हैं। और हाँ, एक कल्लू तू और मुरारी तू, और तेरे पास वाला तुम तो पास से देखना भी मत। सौ रुपए चढ़ावा देकर इनको तो पिक्चर भी पूरी देखनी है। बस दस मिनट के बाद बाहर निकाल देना इनको, समझे ना? चलो काका लो अपना खिलौना अब। और हाँ, बस एक घंटे से ज्यादा नहीं, याद रहे ये नथ उतराई है, कोई साथ फेरे नहीं जो चिपके रहोगे।
मेघना जूही हंसते हुए आरोही को वहीं खड़ा छोड़कर पलट जाते हैं। आरोही की ओर काका का हाथ बढ़ रहा था। उसने खुद को चादर में समेट रखा था। <laughs> मत करो, मत करो, डरो रब से। अरे मैं तुम्हारी बेटी पोती की उम्र की हूँ।
अरे बेटी पोती की बात मत कर कुड़ी, हमारा काका तो ई गांव का मोस्ट हैंडसम बैचलर है, अखंड कुंवारा। <laughs> रोना बंद कर और तू भी मजे कर। भाई वाह, जाने वाले क्या ही रस्म बना कर गए हैं, ताजी बहू के ताजे मजे। वाह भाई, ओहो मजे ही मजे। <laughs>
और तभी अचानक दरवाजे से कुछ आवाज आती है। अयान, अयान ये तुम हो ना? अयान मुझे बचा लो अयान, यहाँ सब लोग पागल हो चुके हैं। तभी दरवाजे से फर्श पर लुढ़कती खाली शराब की बोतल आती है जो आरोही के कदमों में आकर रुकती है। सबकी नजर दरवाजे पर थी। तभी शराब के नशे में चूर वेद अंदर आता है। उसके दोनों हाथ में शराब की बोतलें थी। कदम उसके एकदम लड़खड़ा रहे थे। जैसे ही सब उसे देखते हैं, वहाँ हॉल में मौजूद सब आदमी वेद को सलाम मार के पीछे खड़े हो जाते हैं।
शीशे से शीशा टकराए, जो भी हो अंजाम। हाँ, वो देखो कैसे धमक धमक। <laughs> अरे इतना सन्नाटा कैसे हो गया? क्या चल रहा है यहाँ? ओ काका, तुम कब्र से कब निकल कर आए? ओहो, लगता है कुछ लूटा जा रहा है। हाँ, अरे ये तो मैडम जी हैं।
वेद आरोही को सलाम ठोकता है और एक शराब की बोतल नीचे जमीन पर आ गिरती है और आरोही के कदमों में चूर चूर हो जाती है, जिससे एक कांच भी उछलकर उसके पाँव में लग जाता है।
आ, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, मुझे समझने दो। आ, क्या यहाँ इज्जत लूटी जा रही है, वो भी भाभी जी की? है? अरे हाँ, वही तो चल रहा है। क्या यार काका, तुम भी अकेले अकेले मजे ले रहे हो। अरे भाई हम भी रहते हैं यहाँ पर, हम भी तो तुम्हारे ही बच्चे हैं। क्यों भाभी जी, हम भी आपके कुछ लगते हैं कि नहीं? हाँ?
वेद आरोही के चेहरे के करीब जाकर उससे छेड़खानी करने लगता है, जिससे आरोही को बेवड़े वेद से और भी घृणा महसूस होने लगती है।
ओके तो चलो डिसाइड हो गया। मम्मी जी आप उधर क्यों खड़ी हैं? आप ही तो असली सौदागर हैं। ये लो पच्चीस हजार। और भाभी जी हुई हमारी, वो भी आज पूरी रात के लिए। क्या समझे सबके सब? अब टाइम आ गया हमारा एंजॉयमेंट का, वो भी नो सामूहिक, केवल पर्सनल, बोले तो गज में निजी है ना। तो कर लो पैकअप। चलो बच्चे लोग शाबाश, जाओ।
फिर वेद के प्रभाव के कारण वहाँ से सब लोग बाहर जाने लगते हैं और वेद मेघना के हाथों में नोटों की गड्डी रखता है। मेघना वेद को तो अपना बेटा ही मानती थी।
अब वे तू तो मेरा अपना ही है, तो तेरे साथ बहू की नत उतराई कराने में कैसी शर्म है ना। जा मजे कर ले तू भी।
आज तो तुम बहुत खुश होने वाले हो। छी, कैसी लड़की हो जूही तुम। एक तो तुम्हारा बॉयफ्रेंड तुम्हारी नजरों के सामने ही तुम्हारी भाभी का सौदा कर रहा है और तुम खुश हो रही हो। और माँ जी आप कौन से जमाने में जी रही है आप, जो नथ उतराई की आड़ में अपनी बहू का धंधा खोल रही है। मेरा जिस्म है ये, कोई वैश्या खाना नहीं जहाँ कोई भी मर्द आकर अपनी पतलून ढीली कर ले। <laughs> डियर भाभी जान, मैं कैसी लड़की हूँ ये तो नहीं पता, मगर हाँ अपने बंदे को खुश करने की पूरी जिम्मेदारी मुझे आती है, तभी तो तुमको इसे सौंप रही हूँ ताकि ये खुश हो सके। बताओ करोगी ना इसे खुश? <laughs> देखो तो कैसे घबरा रही है भाभी जी। <laughs> मेघना ये सुन मुस्कुराती है और आरोही के पास आती है। उसका चेहरा सहलाती हुई उसके बाल कसकर खींचती है।
आ, अयान! ये मेरा घर है, यहाँ परिंदा भी पर मारता है ना तो बदले में अपने पंख गिरा कर जाता है, क्योंकि बिना वसूली लिए मैं परिंदे को भी यहाँ से उड़ने ना दूं। तो तू कहाँ की चिड़िया है रानी? और अब इससे ज्यादा बोली ना तो इस प्यारे से मुंह में जलता कोयला रख दूंगी। बस फिर ना रहेगी जुबान ना तेरी बकवास। फिर देख मर्दों को ज्यादा मजा आएगा तेरे साथ। चुप करके रस्म पूरी करके अब अच्छी बहू बनकर यहाँ रह। अयान तो क्या, अयान के बाप तक की नहीं चलती है इस घर में, समझी?
आरोही जब मेघना की बात सुनती है तो उसकी अब उम्मीद टूट गई थी। अयान का कोई अता पता नहीं था कि तभी वेद आरोही की कलाई जैसे ही थामता है, आरोही छटपटा उठती है। मर जाऊंगी मगर ऐसा नीच वाहियात काम नहीं करूंगी।
<laughs> काम थोड़ी है ये। अरे मैडम जी ये भोग विलास तो हुस्न की पूजा करना है। अब काम वासना कब से बुरी होने लगी? अब मरना ही चाहती हैं तो उससे पहले मेरा कुछ तो फायदा कर जाओ। व्यर्थ क्यों मरना चाहती हो? हाँ हाय तुम भी ना ऐसे काबू में नहीं आओगी। जरा इधर तो आओ।
और वेद आरोही को अपने पास खींचकर चादर में लपेटकर कंधे पर उठा लेता है। वाह mom, he is very muscular.
चल बेटा अब हम चलते हैं, ये माल आज के लिए तेरा हुआ। <laughs>
वेद आरोही के बेडरूम में जाता है और उसे बिस्तर पर पटक कर पहले कुंडी लगाता है और फिर आरोही को चादर की गिरफ्त से रिहा करता है। वो बिना आबरू के उसके सामने खड़ी थी, मगर जैसे ही आरोही अपने जख्मी पांव पर खड़ी होती है वो वेद के चेहरे पर जोर से थूकती है।
थू थू है तुम पर, नीच आदमी हो तुम, एकदम नीच। महंगी गाड़ियां रखने से दिलेरी नहीं होती वेद। तुम्हें जब पहली बार देखा था ना तब घृणा हुई थी, मगर फिर घृणा नफरत में बदल गई। लेकिन आज जो नीचता तुमने दिखाई है ना, मुझे बस तुम पर तरस ही आ रहा है कि क्या होगा उस बदनसीब लड़की का जो तुमसे रिश्ता जोड़ेगी, क्योंकि तुम जैसे लोग कभी नहीं समझ सकते कि औरत जो होती है ना वेद, वो कोई सौदा नहीं बल्कि सौगात होती है। ईश्वर द्वारा मर्द को दिया गया तोहफा, और तोहफे की कोई कीमत नहीं होती है, कोई कीमत नहीं होती है। सोचो अगर तुम्हारी बीवी की भी नत उतराई हुई तो कितनी बोली लगने पर बेचोगे तुम अपनी बीवी को? हाँ, क्या कीमत होगी उसकी? ये सुनते ही वेद को क्रोध आता है और वो आरोही पर हाथ उठा देता है।
आरोही, बस एक और शब्द नहीं, मैंने पैसा तुम्हारे ये लेक्चर सुनने को नहीं दिए हैं।
बुरा लगा ना, सुनकर ही बुरा लगा ना तुम्हें तो। मैं तो बिका हुआ माल बनकर तुम्हारे सामने खड़ी हूँ बिना आबरू के। तुम्हें तो बस सुनकर बुरा लगा, मेरे ऊपर तो बीत रही है। आखिर क्या होता है हमारे शरीर में ऐसा जो सब मर्द जाति से नोचने के पीछे पड़े रहते हैं? क्या ये भारी सीना जो ईश्वर ने इसलिए बनाया था ताकि इस सीने से लगकर बच्चे के शरीर में गया दूध उसका रक्त बन सके, या फिर हमारी लचीली कमर, क्या ये लुभाती है तुमको? अरे नोचना है तो एक बार में ही नोच लो ना यार, क्यों बार बार याद दिलाते हो कि तू चुप रहे, तू औरत है। <laughs> लो खरोच लो मेरा अंग अंग, पच्चीस हजार में खरीदे हो ना तो मार दो पच्चीस हजार खरोचे इस जिस्म पर, मार दो वेद, मार दो। <laughs> वेद आरोही के करीब जाता है और जोर से उसके बाल खींचता है।
बस बहुत बोलती हो तुम आरोही, क्या होगा बेचारा अयान का? पर आज रात तुम्हारी बोलती मुझे बंद करनी होगी, करनी ही होगी।
और वेद एक हाथ से बत्ती बंद कर देता है और आरोही को कसकर थामते हुए उसकी पीठ पर नाखून से खरोचने लगता है।
दर्द हो रहा है ना तुमको? बहुत दर्द मिलना बाकी है अभी। <laughs>
आरोही को वेद ने उठाया और बिस्तर पर लेटा दिया। वो उसके बहुत करीब था, सब तार तार हो चला था। वो कसकर चादर को मुट्ठी में भींचकर अपना दर्द भीतर ही दबा रही थी। रात के अंधेरे में आरोही का दर्द भी छिप गया था। बस जो नजर आ रहा था वो था उसकी आंख से छलकता एक आंसू। अयान, अयान! देखिए क्या अयान के साथ जो हुआ वो सब जानबूझकर हुआ, और वेद जो आरोही के साथ कर रहा है, क्या ये कोई साजिश है? आखिर कहानी में आरोही को मिल रहे दुख की वजह क्या है? जानने के लिए देखते रहिए हमारी दिलचस्प परतों से सजी ये कहानी, जिसमें लव, drama, सस्पेंस, नफरत सब कुछ अनलिमिटेड मिलने जा रहा है आपको, केवल Love City पर। Rukh जिंदगी ने मोड़ लिया कैसा, देखते रहिए। Thanks for watching और हाँ, don't miss the end.
आरोही इधर आना, बताना आरोही ये सूट कहाँ से लिया? बड़ा महंगा लग रहा है, लग भी बड़ा सुंदर रहा है। महंगा? <laughs> महंगा नहीं बाबा, यूं पूछ इतना सस्ता कहाँ से लिया है? यही ऑनलाइन ही। ये लिंक है ना बाबा इस सूट का। अरे यही सूट नहीं, मेरे हर सूट में है इतना दम, मगर दाम है एकदम कम। तो दोस्तों अगर मुझ जैसा लुक चाहिए और मेरा किरदार बनकर घूमना चाहते हैं तो लिंक पर जाकर कुछ भी मंगाइए ना। अरे बाबा रील्स देखना बंद करो और शॉपिंग करो। लड़के अपनी बंदी के लिए खरीदे और लड़कियां अपने बंदे के लिए। सो कीप शॉपिंग।
तो दोस्तों कुछ नया शुरू करने के लिए सपोर्ट चाहिए। बस ये मान लो साथ नहीं दोगे तो शर्मा राइटर का कैसे गुजारा होगा। आपकी जेब का पैसा नहीं, बस आपका प्यार और जरा सा वक्त मांग रही हूँ। इसीलिए keep loving, keep supporting guys. Thank you, love you all.